वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O R O by study for civil services. Myself Alka Pandey. तो दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं नवंबर 2023 के उत्तर प्रदेश स्पेशल Current Affairs. ठीक है, इसमें आपके Current Affairs भी रहेंगे और उससे रिलेटेड एमसीक्यू भी रहेंगे। इसके अलावा चैनल पे जुलाई से लेकर के, ठीक है, जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक के पूरे Current Affairs यूपी स्पेशल वाले अपलोड कर दिए गए हैं। साथ ही साथ वीडियो में उसका एमसीक्यू भी रहता है। तो चलिए अब देखते हैं नवंबर 2023 के यूपी स्पेशल Current Affairs. इसके अलावा दोस्तों अगर आप किसी दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर UPPCS की मेंस की तैयारी या फिर प्री की तैयारी, ro aro की तैयारी या फिर हरियाणा civil services है, उत्तरा, आपका जो भी एग्जाम है, ठीक है, अगर उसका पेड ग्रुप आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं नवंबर 2023 की अपॉइंटमेंट्स। ठीक है, तो इसमें है सौम्या माथुर। सौम्या माथुर जो है इनकी नियुक्ति हुई है पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर की पहली महिला महाप्रबंधक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। गोरखपुर की पूर्वोत्तर रेलवे इसकी पहली महिला महाप्रबंधक बनी है सौम्या माथुर। अब देखते हैं नवंबर 2023 के कुछ कंपेन एंड स्कीम। तो देखिए इसका नाम है OTS एक मुफ्त समाधान योजना। ये है उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन के द्वारा। इसके बारे में और देखें तो देखिए 8 नवंबर 2023 को लखनऊ के कैंट उपकेंद्र पर पावर कॉरपोरेशन की एक मुफ्त समाधान योजना का शुभारंभ किया गया है। और शुभारंभ किसने किया है? उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने। इसको देखिए तीन चरणों में लागू किया जाएगा। पहला जो चरण होगा वो 8 से लेकर के 30 नवंबर होगा, दूसरा 1 से 15 और तीसरा 16 से लेकर के 31 दिसंबर। इसके अंदर 50 से लेकर के 100% की छूट मिलेगी। शत प्रतिशत छूट तक 1 किलोवाट वाले उपभोक्ताओं को मिलेगी शत प्रतिशत छूट। और ऊर्जा मंत्री के कैंट उपकेंद्र पर ब्याज माफी के लिए पहला पंजीकरण कराने वाली छावनी क्षेत्र की निवासी मीरा को छूट दे करके इन्होंने बिजली बिल सौंपा। इसमें क्या है कि शत प्रतिशत छूट दी जाएगी 1 किलोवाट वाले उपभोक्ताओं को। ठीक है, तो ये तो रही आपकी एक मुफ्त समाधान योजना उत्तर प्रदेश कॉर्पोरेट पावर कॉरपोरेशन की। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में 175 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया योगी आदित्यनाथ ने। तो इन्होंने गोरखपुर जिले में सीएम योगी ने 175 करोड़ रुपए की 116 विकास करोड़ 175 करोड़ रुपए की 116 विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। इसके तहत 145.67 करोड़ रुपए की लागत से हुए 82 विकास कार्यों का लोकार्पण और 29.61 करोड़ रुपए की लागत से 34 विकास कार्यों का इन्होंने शिलान्यास किया है।
950 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास ये भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया है। तो इन्होंने गोरखपुर में गोरखपुर में गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण that is GIDA के चौंतीसवें स्थापना दिवस के अवसर पे 950 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। ठीक है, इसके बारे में अगर और देखें तो इन्होंने गीडा एवं विभिन्न विभागों की 250 स्टॉलों की प्रदर्शनी और गोरखपुर ट्रेड शो का भी शुभारंभ किया है। और गोरखपुर ट्रेड शो में मिनी प्रगति मैदान जैसा स्वरूप झलक पड़ा, जहाँ पे कोई भी स्थानीय से लेकर के देश के बड़े उद्योगों में तैयार उत्पादों का अवलोकन करके औद्योगिक और व्यावसायिक प्रगति का साक्षी बन सकता है। ठीक है, आगे है बलिया के लिए एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास। ठीक है, बलिया जिले में विकास के लिए मुख्यमंत्री ने एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की लागत की 35 परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। ठीक है, आपके एग्जाम में ऐसे ही पूछता है, एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास कहाँ पे किया गया, तो याद रखिएगा बलिया जिले में। अब आगे देखते हैं, आगे पूछा गया है, आगे है नवंबर 2023 में होने वाले समिट्स और इवेंट्स। ठीक है, इसको देखते हैं। इसमें है राज्य सरकार की कैबिनेट बैठक, स्थान रहा है अयोध्या। डिटेल देखते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में अयोध्या में कैबिनेट की बैठक हुई। इसमें धर्म और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए कई प्रस्तावों की मंजूरी। ठीक है, आगे देखते हैं इसके बारे में डिटेल। इसमें इनलैंड वाटरवे प्राधिकरण के गठन, ठीक है, इनलैंड वाटरवे प्राधिकरण का गठन अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ विकास परिषद का गठन, माँ पाटेश्वरी देवी पाटन विकास परिषद के साथ साथ मुजफ्फरनगर में सुख तीर्थ विकास परिषद के गठन को मंजूरी दी गई है। ठीक है, किन किन प्रस्तावों पर मुहर लगी है वो देख लीजिए। अयोध्या शोध संस्थान को अंतर्राष्ट्रीय रामायण वैदिक शोध संस्थान के रूप में विस्तारित करके इसको स्थापित करने की मंजूरी दे दी गई। याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय रामायण वैदिक शोध संस्थान कहाँ पर? अयोध्या में। फिर है हाथरस में दाऊजी लखी मेला। ठीक है, दाऊजी लखी मेला कहाँ पे? हाथरस में। इसको प्रांतीकरण कर प्रांतीकरण करने का निर्णय और अयोध्या के सभी मेलों के प्रांतीकरण करने के प्रस्ताव को मंजूरी। फिर है बुलंदशहर में गंगा मेला, इसका प्रांतीकरण, और वाराणसी में देव दीपावली का आयोजन। तो इसमें देखिए कई फैक्ट्स आपको मिले हैं। एक तो अंतर्राष्ट्रीय रामायणी रामायण वैदिक शोध संस्थान अयोध्या में है, दाऊजी लखी मेला हाथरस का है, गंगा मेला बुलंदशहर का, देव दीपावली वाराणसी। ठीक है, उसी तरह किसके गठन को मंजूरी दी गई? सुख तीर्थ विकास परिषद मुजफ्फरनगर। ठीक है।
तो ये याद रखिएगा। आगे एक और है एमएसएमई उद्यमी महासम्मेलन लखनऊ। तो ये देखिए, ये योगी आदित्यनाथ ने इंडियन इंडस्ट्री एसोसिएशन द्वारा आयोजित एमएसएमई उद्यमी महोत्सव को संबोधित किया, ठीक है। इसका विषय रहा है transforming MSME towards industry 4.0, ठीक है। तो ये है, तो ये देख लिया, ये नवंबर 2023 के आपके Current Affairs यूपी स्पेशल वाले, ठीक है। ये पूरे Current Affairs नहीं है, सिर्फ यहाँ पे हम यूपी स्पेशल वाले Current Affairs करा रहे हैं। तो ये नवंबर 2023 का Current Affairs कंप्लीट होता है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू, फटाफट इसको देखते चलिए। तो सबसे पहला सवाल है कि हाल ही में चर्चा में रहे वन टांगिया गांव के संबंध में कौन सा कथन जो है वो सही है। वन टांगिया गांव, तो 12 नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में ये गांव है वनटांगिया गांव में दिवाली मनाई, बिल्कुल सही। और ब्रिटिश काल में बसाए गए भूमिहीन मजदूर जो म्यांमार से टांगिया विधि से साखू के पेड़ों की देखभाल करते थे, इनको वनटांगिया कहा गया। तो ये दोनों कथन बिल्कुल सही है। वनटांगिया गांव क्यों न्यूज़ में रहा है? क्योंकि देखिए गोरखपुर में है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यहाँ पे दिवाली मनाई थी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है नवंबर 2023 में ये हमने देखा था कि उत्तर प्रदेश में ऑनलाइन और गेम, ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर कितना जीएसटी लगाने वाले विधेयक को औपचारिक रूप से पास पारित किया है। तो देखिए ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पे 28% जीएसटी, ठीक है। फिर अगला सवाल है निम्नलिखित में से किस शहर ने उत्तर प्रदेश के पहले खेल विश्वविद्यालय मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट यूनिवर्सिटी का निर्माण कराया? इसको भी देखा था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश का पहला खेल विश्वविद्यालय है मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट यूनिवर्सिटी, ये है मेरठ में। ठीक, इसकी लागत है सात, इसकी लागत है सात सौ करोड़ रुपए और इसका निर्माण जो है इक्यानवे दशमलव तीन आठ एकड़ क्षेत्रफल में किया जा रहा है, ठीक है। और भारत की पहली नेशनल स्पोर्ट यूनिवर्सिटी को 2018 में मणिपुर में स्थापित किया गया था और उत्तर प्रदेश की पहली खेल यूनिवर्सिटी मेजर ध्यानचंद मेरठ में है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि कौन सा कथन सही है? तो इसमें पहला स्टेटमेंट है 14 नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले की ग्राम पंचायत सिधियावा, सिधियावा को अंतर्राष्ट्रीय मानक संगठन आईएसओ द्वारा गुणवत्तापूर्ण सेवा प्रदान करने के लिए प्रमाण पत्र देकर के सम्मानित किया गया। दूसरा स्टेटमेंट है 15 नवंबर 2023 को नरेंद्र मोदी ने झारखंड के खूंटी जिले से उत्तर प्रदेश के एक सौ पचहत्तर दशमलव दो आठ लाख किसानों के खाते में पीएम किसान निधि की 15वीं किस्त हस्तांतरित की। दोनों कथन एकदम सही है।
आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक के अनुसार कार्यालय के सभी पत्र पत्रावली फाइल का डिजिटलाइजेशन करने के लिए प्रदेश के कितने अस्पतालों में ई ऑफिस प्रणाली शुरू की जाएगी? तो यह है पाँच अस्पतालों में। उनका नाम देख लीजिए। सबसे पहले है संजय पीजीआई, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्वेदिक संस्थान, के जी एम यू, कल्याण सिंह अति विशिष्ट कैंसर संस्थान और कानपुर स्थित राजकीय मेडिकल कॉलेज। इसमें यह व्यवस्था लागू की जाएगी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है सात से लेकर के नौ नवंबर 2023 तक उत्तर प्रदेश के बदलापुर महोत्सव उत्सव प्रदेश उत्तर प्रदेश में बदलापुर महोत्सव आयोजित किया गया। तो पूछा जा रहा है कि बदलापुर महोत्सव बदलापुर जो प्रदेश है या जो स्थान है वो कहाँ पर है? तो ये है जौनपुर में, ठीक है। तो ये तीन दिवसीय बदलापुर जो महोत्सव था ये जौनपुर जिले में आयोजित किया गया। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश की सरकार ने किस दिन को मांस रहित दिवस यानी no non veg day, no non veg day बनाया है, ठीक है। मांस रहित दिवस कब रहेगा? 25 नवंबर को। तो नवंबर 2023 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने साधु टी एल वासवानी, साधु टी एल वासवानी के जन्मदिन पर इनको 25 नवंबर को मांस रहित दिवस नो नॉन वेज डे मनाने की घोषणा की है। आगे बढ़ते हैं। नवंबर 2023 में वाराणसी में दूसरे फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन का शुभारंभ किया जा रहा है। वाराणसी में भारत का दूसरा फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन, तो पहला सीएनजी स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये भी वाराणसी में ही था, ठीक है। पहला जो फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन था वो नमो घाट पर था वाराणसी के, और इसका निर्माण जो है वो gas authority of India GAIL के द्वारा, गेल के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। तो पहला घाट भी और दूसरा घाट जो भी स्टेशन है ये है सीएनजी स्टेशन वाराणसी उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। निवेश प्रोत्साहन नीति की मानक संचालन प्रक्रिया एसओपी के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला कथन 20 नवंबर 2023 को प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई और फॉर्च्यून 500 कंपनियों को आकर्षित करने के लिए बनाई गई निवेश प्रोत्साहन नीति एफडीआई पॉलिसी की मानक संचालन प्रक्रिया एसओपी जारी की गई, बिल्कुल सही है। ये प्रक्रिया इसीलिए है कि फॉर्च्यून 500 कंपनियों को आकर्षित करना और प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए सही। यह नीति फॉर्च्यून 500 सूचियों की कंपनियों और अन्य विदेशी कंपनियों में यूपी में निवेश के लिए आकर्षक सब्सिडी और प्रोत्साहन प्रदान करने के लिए लाई गई है, बिल्कुल सही। और यह एफडीआई पॉलिसी 1 नवंबर 2023 से लेकर के 31 अक्टूबर 2028 तक प्रभावी रहेगी, ठीक है, बिल्कुल सही है, तीनों स्टेटमेंट एकदम सही है। याद रखिएगा, ज़्यादा ये है, ज़्यादा मीन ये डेट याद रखिएगा कि जो मानक संचालन प्रक्रिया है इसकी जो पॉलिसी है ये कब तक प्रभावी रहेगी एफडीआई पॉलिसी 1 नवंबर 2023 से लेकर के 31 अक्टूबर 2028 तक। अब आगे बढ़ते हैं।
अक्टूबर 2023 में उत्तर प्रदेश के कैबिनेट में दिवाली के अवसर पर उज्ज्वला योजना के संबंध के, के लगभग कितने लाभार्थियों को मुख्य रसोई मुफ्त मुफ्त रसोई सिलेंडर देने की मंजूरी प्रदान की है, मुफ्त में रसोई सिलेंडर। तो ये एक दशमलव सात पाँच, एक दशमलव सात पाँच लाभार्थी हैं जिनको ये मुफ्त में सिलेंडर जो है ये दिया जाएगा। इसके बारे में देख लेते हैं। अक्टूबर 2023 में योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में दिवाली पे उज्ज्वला योजना के एक दशमलव सात पाँच करोड़ लाभार्थियों को मुफ्त रसोई सिलेंडर देने की मंजूरी प्रदान की गई है। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के जिले के संबंध में कौन सा कथन एकदम सही है। तो देखिए, नवंबर 2023 में अलीगढ़ के मेयर के अनुसार अलीगढ़ जिले का नाम बदल के हरिगढ़ करने का प्रस्ताव नगर निगम से पास हो गया है। इस पे बस प्रशासन की मुहर लगाना बाकी है। दूसरा, 21 अगस्त को पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह की पुण्यतिथि पर हिंदी गौरव दिवस कार्यक्रम में डिप्टी सीएम ने भी अलीगढ़ को हरिगढ़ करने की बात की थी। तो देखिए, दोनों स्टेटमेंट एकदम सही हैं, अलीगढ़ का नाम बदल के हरिगढ़। फिर है 14 से लेकर के 27 नवंबर 2023 तक नई दिल्ली के प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 उत्तर प्रदेश पवेलियन का उद्घाटन किसने किया? इसका उद्घाटन किया है दुर्गा शंकर मिश्र ने। फिर आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश के किन तीन जिलों में जनजातीय संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा? जनजातीय संग्रहालय का निर्माण मिर्जापुर, सोनभद्र और महाराजगंज, ठीक है, मिर्जापुर, सोनभद्र और महाराजगंज। तो उत्तर प्रदेश में देखिए कुल पंद्रह अनुसूचित जनजातियां सूचीबद्ध हैं जो प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में रहती हैं, ठीक है। तो इन्हीं को संरक्षित करने के लिए जनजातीय बाहुल्य जनपदों जैसे मिर्जापुर हो गया, सोनभद्र हो गया, महाराजगंज हो गया, यहाँ पे क्या है कि जनजातीय लोग ज़्यादा हैं, इसीलिए यहाँ पे जनजातीय संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि कौन सा कथन सही है देश के पहले टेलीकॉम सेंटर के बारे में, ठीक है, टेलीकॉम सेंटर के बारे में सही कथन पूछा गया है। तो देखिए 27 नवंबर 2023 को योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के सहारनपुर में देश के पहले टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के निर्माण की अनुमति दे दी है, ठीक है। दूसरा, यह अनुसंधान और विकास केंद्र के रूप में कार्य करेगा और साथ ही साथ आधुनिक तकनीक के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में समस्या समाधान के लिए विशेषज्ञों को सहायता प्रदान करेगा, ये भी सही है। इसका निर्माण 30 करोड़ रुपए की लागत से आईआईटी रुड़की के सहारनपुर कैंपस में किया जा रहा है, बिल्कुल सही है, तीनों स्टेटमेंट एकदम सही है। याद रखिएगा, देश का पहला telecom centre of excellence Saharanpur में, आईआईटी रुड़की के कैंपस में। फिर आगे बढ़ते हैं, 1 नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के अरविंद सिंह ने गोवा में आयोजित नेशनल गेम्स के अंतर्गत मेडल डबल्स रोइंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। तो अरविंद जो है उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? तो ये देखिए बुलंदशहर से संबंधित हैं। इन्होंने एशियन गेम्स में भी रजत पदक रजत पदक जीता था।
अगला सवाल है उत्तर प्रदेश के संस्कृति उत्सव 2023, संस्कृति उत्सव 2023 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब उत्तर प्रदेश के संस्कृति विभाग के द्वारा 25 दिसंबर से लेकर के 26 जनवरी 2024 तक देश भर में संस्कृति उत्सव 2023 का आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन उत्तर प्रदेश पर्व हमारी संस्कृति हमारी पहचान थीम पर आयोजित किया जाएगा। इसका उद्देश्य उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत को समृद्ध बनाना और लोक कला को देश की, देश सहित दुनिया भर में प्रसिद्धि दिलाना है। तो ये है उत्तर प्रदेश संस्कृति उत्सव के बारे में सारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, एक सेकेंड, हाँ अगला सवाल है नवंबर 2023 में इटावा में बने प्रदेश के पहले भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किसने किया? ठीक है, लोकार्पण इसका किया है धर्मपाल सिंह ने। और ये देखिए, ये याद रखिएगा कि प्रदेश का पहला भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पे है? इटावा में है। आगे बढ़ते हैं, social media hashtag tracking tool tweet binder द्वारा नवंबर 2023 में जारी रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एक्स पर, ठीक है, एक्स जानते हैं क्या है ना, ट्विटर का ही नाम बदल के ये एक्स कर दिया गया है। ये देश के दूसरे सबसे चर्चित नेता बने हैं, ठीक है। तो इसमें देख लीजिए, पोस्ट की संख्या के आधार पर नरेंद्र मोदी के बाद योगी आदित्यनाथ हैं जिनके हैंडल को लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा हुई है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश गुंडा नियंत्रण संशोधक विधेयक, ठीक है, संशोधन विधेयक 2021 के बारे में दिए गए कथनों पे विचार कीजिए। इसमें आपको सही कथन चुनना है। तो उत्तर प्रदेश के गुंडा नियंत्रण संशोधन विधेयक 2021 को विधानमंडल के दोनों सदनों में वापस ले लिया गया है। इसको संशोधित करने के लिए वापस किया गया है और विधेयक को संविधान के संशोधन संशोधन के अनुच्छेद 175(2 और अनुच्छेद 200 के तहत इसके राज्यपाल के संदेश के साथ लौटा दिया गया है। तो सारे स्टेटमेंट यहाँ पे एकदम सही। आगे बढ़ते हैं, कौन सा कथन है जो गलत है? उत्तर प्रदेश का पीलीभीत टाइगर रिजर्व जल ही, जल्द ही बस सेवा चूका एक्सप्रेस का इस यहाँ पे संचालन किया जाएगा। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले की मधुपुरी गांव की महिला ग्राम प्रधान की जगह उनके पति को कार्यभार संभाल संभालते हुए पाने के कारण दस हज़ार रुपये का वो जुर्माना लगाया है। और विश्व मत्स्य पालन दिवस पर अहमदाबाद में वैश्विक मत्स्य सम्मेलन 2023 में उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य अंतर्देशीय मत्स्य पालन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये देखिए, कोई भी गलत नहीं नहीं है, सब सही है। इसमें याद रखिएगा क्या है, ये फैक्ट्स ही आपको दिए गए हैं। याद रखिएगा कि वैश्विक मत्स्य पालन सम्मेलन 2023 में उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य अंतर्देशीय मत्स्य पालन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व में बस सेवा चूका एक्सप्रेस इसका संचालन किया जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। आगामी दिनों में उत्तर प्रदेश में कितने नए आश्रय गृहों का निर्माण किया जाएगा? कितने नए आश्रय गृहों का निर्माण? तो ये हैं कुल पैंतीस। पैंतीस नए आश्रय गृह। तो उत्तर प्रदेश की महिला बाल एवं विकास विभाग की तरफ से 18 मंडल के मुख्यालयों समेत 29 जनपदों में बाल आश्रय गृहों का निर्माण किया जाएगा। इसमें कौन लोग रहेंगे? घर से भागे हुए, गुमशुदा, तस्करी किए गए, कामकाजी बाल भिखारियों, मादक द्रव्यों के सेवन कर, सेवन करने वाले बच्चों की देखभाल की जाएगी। ठीक है, तो ये हैं आपके आश्रय गृह, कुल पैंतीस खोले जाएंगे। फिर नवंबर 2023 में खबरों में रहे S C R state capital region के संबंध में कौन सा कथन सही है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, जो एन सी आर है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, उसी के तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ को भी विकसित किया जाएगा। इसमें लखनऊ के साथ ही साथ हरदोई, सीतापुर, उन्नाव, रायबरेली और बांका बाराबंकी शामिल हैं। और इस गठन, इसके गठन के लिए उत्तर प्रदेश राज्य राजधानी क्षेत्र और अन्य क्षेत्र विकास प्राधिकरण विधेयक 2023 का प्रारूप तैयार किया गया है। तो तीनों एकदम सही है। स्टेट कैपिटल रीजन के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। लखनऊ, हरदोई, सीतापुर, उन्नाव, रायबरेली और बाराबंकी इसमें शामिल हैं। आगे देखते हैं। आगे हैं उत्तर प्रदेश में विद्युत उत्पादन बढ़ाने के लिए सोनभद्र में कितने मेगावाट की नई उत्पादन इकाई अनपरा ई का निर्माण किया गया है? अनपरा ई का निर्माण किया गया है, इसकी क्षमता है 1600 मेगावाट। ठीक है, अनपरा ई इकाई के निर्माण में करीब 18,624 करोड़ रुपए का खर्च होगा। इसमें एनटीपीसी और उत्पादन निगम लिमिटेड के संयुक्त उपक्रम भेजा मेजा उत्पादन निगम लिमिटेड के तहत ये स्थापित किया जाएगा। तो बस याद रखिएगा, अनपरा ई अनपरा ई इसकी जो क्षमता है वो है 16 मेगावाट और विद्युत उत्पादन बढ़ाने के लिए सोनभद्र में ये इसका निर्माण किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तीन नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में दिग्विजयनाथ स्नातकोत्तर महाविद्यालय में पर्यावरण प्रौद्योगिकी एवं सतत ग्रामीण विकास विषय पे आयोजित दो दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी का उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन किया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। अगला बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में मछली की नई प्रजातियां तैयार करने और मछली के बीज को शोध के लिए कहाँ एक्वा पार्क एक्वा पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो इसका निर्माण किया जाएगा गोरखपुर गोरखपुर में, और गोरखपुर के साथ साथ मथुरा में भी ये पार्क बनाया जाएगा। किस लिए है एक्वा पार्क? मछली के बीज का शोध करना और मछली की नई प्रजातियां तैयार करने के लिए गोरखपुर में और मथुरा में। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कौन सा कथन एकदम सही है? सबसे पहला कथन तो है कि बरेली की रहने वाली आशी को मुंबई में आयोजित फिल्म फेयर में लस्ट स्टोरीज टू के लिए best picture and best direction का पुरस्कार मिला है। और नवंबर 2023 में उत्तर प्रदेश की चौथी सबसे बड़ी जिला रेल जिला जेल प्रयागराज के नैनी क्षेत्र में बनकर के तैयार हो गई है। इसकी क्षमता 2800 कैदियों की है। तो देखिए दोनों ही स्टेटमेंट एकदम सही है।
आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, अलीगढ़ विकास प्राधिकरण। अलीगढ़ विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष हैं अतुल वत्स। इनके अनुसार बनारस की तर्ज पर ग्रेटर अलीगढ़ में अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम के निर्माण पे लगभग कितने धनराशि खर्च होने का अनुमान है? तो लगभग देखिए इसमें 400 करोड़ रुपए की धनराशि जो है वो खर्च होगी। अगला सवाल, 11 नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के अयोध्या में दीपोत्सव 2023 के अवसर पर कितने मिट्टी के दीपक जला करके एक नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो देखिए इसमें बाईस लाख तेईस हज़ार जो है मिट्टी के दीपक जला करके नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है अयोध्या में, ठीक है। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये शिवरात्रि के अवसर पर 18.8 लाख दियों का रिकॉर्ड दिए जला करके उज्जैन के नाम था, ठीक है। अब ये जो नया रिकॉर्ड है अब ये अयोध्या के पास है, बाईस लाख तेईस हज़ार मिट्टी के दिए जलाना। फिर आगे बढ़ते हैं, सही कथनों का चयन करना है। तो 27 नवंबर 2023 को गुरु पूर्णिमा के अवसर पर उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आयोजित देव दीपावली में 70 से अधिक देशों के राजदूत और राजनयिकों ने भाग लिया और उत्तर प्रदेश सरकार ने हलाल सर्टिफिकेशन वाले खाद्य पदार्थों को बनाने, बेचने और भंडारण पर तत्काल प्रभाव से बैन लगा दिया गया है, लगा दिया है। तो एकदम ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए हलाल सर्टिफिकेशन देख लीजिए क्या होता है। हलाल एक अरबी शब्द है जिसका मतलब होता है वैध या अनुमेय, और हलाल प्रमाणीकरण इस बात की गारंटी है कि उत्पाद इस्लामी कानून के अनुसार तैयार किया गया है और इसमें मिलावट ये रहित है, ठीक है। तो इसी पे बैन लगाया गया है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में चर्चा में रहे उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी सुलखान सिंह के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो नवंबर 2023 में उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी सुलखान सिंह ने बुंदेलखंड राज्य को अलग कर अलग राज्य बनाए जाने की मांग की है, बुंदेलखंड को, सही है। और अलग राज्य बनाने की मांग के साथ इन्होंने एक नई राजनीतिक पार्टी बुंदेलखंड लोकतांत्रिक पार्टी का भी गठन किया है, ये भी सही है। उत्तर प्रदेश के बांदा के निवासी हैं। तो तीनों स्टेटमेंट एकदम सही है। पूर्व डीजीपी हैं सुलखान सिंह, तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। अगला स्टे अगला वो देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश विधानसभा का शीतकालीन सत्र के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो सबसे पहले है कि 28 नवंबर 2023 से लेकर के 1 दिसंबर 2023 तक यूपी विधानसभा का शीतकालीन सत्र चला, सही। और चार दिवसीय शीतकालीन सत्र के दौरान वित्त वर्ष 2023-24 के लिए अनुपूरक बजट भी पेश किया, ये भी स्टेटमेंट सही है। तीसरा, वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने छः दशमलव नौ शून्य करोड़ का ये अनुपूरक बजट जो है वो पेश किया है, ये गलत है, ठीक है। ये है छः दशमलव नौ शून्य लाख करोड़ का वार्षिक बजट पेश किया गया है, ठीक है।
तो ये रहा आपका Current Affairs के इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू। इसमें कुछ प्रावधान हैं, ये इम्पॉर्टेंट है, देख लीजिए थोड़ा सा और। राज्य राजधानी क्षेत्र के विकास के लिए, ठीक है, राज्य राजधानी क्षेत्र के विकास के लिए अनुपूरक बजट में प्रावधान है। इसमें विश्वकर्मा सर्व श्रम योजना के लिए 2000 करोड़ रुपए, पीएम मित्र योजना के तहत लखनऊ हरदोई में PM mega integrated textile zone और अपैरल पार्क की स्थापना के लिए 510 करोड़ और उत्तर प्रदेश डाटा सेंटर नीति के क्रियान्वयन हेतु 100 करोड़ रुपए। तो ये हमारा हो गया एमसीक्यू, ठीक है। अब देखिए हमने पूरा जुलाई से लेकर के नवंबर तक का एमसीक्यू करा दिया है, चैनल पे आ चुका है। ये दिसंबर मंथ पूरा हो जाएगा तो दिसंबर का भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए आपका एपीएस का एग्ज़ाम आ गया है, आपको ro aro वाला एग्ज़ाम अपना देना ही है। अब UPPCS वाला भी एग्ज़ाम होगा, तो देखिए इन सारे एग्ज़ाम के लिए आपका यूपी स्पेशल जो होता है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो हमारे चैनल पे जो study for civil services का पेड मटेरियल होता है वो आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करा रहे हैं, तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। और दूसरा ये जो वीडियो है वो हिंदी मीडियम के अल-, के लिए अलग और इंग्लिश मीडियम के लिए अलग-अलग चैनल पे अपलोड किया जा रहा है। तो आपका जो भी मीडियम हो उसको जाके अपना वीडियो देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी गई है। साथ ही साथ आपके यूपी से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं, ठीक है, यूपी रिलेटेड जो भी, अ, Current Affairs हैं, कुछ भी हैं, योजनाएं हैं, सब कुछ हम शॉर्ट्स के माध्यम से अब चैनल पे क्लासेस शुरू कर दी गई हैं, उसको भी देख लिया करिए। तो ऐसे ही अपना सपोर्ट देते रहिए, बिल्कुल पढ़ते रहिए। कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी टॉपिक, कुछ भी कंटेंट आप लोगों को चाहिए, क्लासेस चाहिए तो वो बता दीजिए, उसकी क्लासेस आप लोगों के लिए चैनल पे ला दी जाएंगी, अपलोड कर दी जाएंगी। तो बस सपोर्ट करते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.